हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है चालाक लोमड़ी। एक जंगल में बहुत से जानवर रहते थे, पर यह कहानी है एक कौए और लोमड़ी की। कौए का नाम था ब्लैकी और लोमड़ी का नाम था जैकी। एक दिन कौआ एक पेड़ की ऊंची डाल पर बैठा मज़े से रोटी खा रहा था, तो उसे देखकर लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। उसने सोचा कि किसी तरह कौए से रोटी हड़पनी चाहिए, और लोमड़ी की चालाकी के बारे में कौन नहीं जानता। तो लोमड़ी ने एक प्लान बनाया और उसी पेड़ के नीचे जा पहुंची जहां कौआ बैठा था। लोमड़ी ने कौए से कहा, भैया राम राम, कैसे हो? तो कौए ने कोई जवाब नहीं दिया। लोमड़ी फिर बोली, कौआ भैया आज तो आप बहुत सुंदर लग रहे हो, आपकी तो आवाज़ भी बहुत मधुर है, आप तो पक्षियों के राजा बनने लायक हो, मगर इन जंगल के मूर्ख पक्षियों को कौन समझाए? आप मुझे अपनी मीठी आवाज़ में गीत सुनाइए। तो अपनी झूठी तारीफ सुनकर कौए को घमंड आ गया और वह बोला, धन्यवाद। और उसने जैसे ही अपनी चोंच खोली वैसे ही उसकी रोटी नीचे आ गिरी, और रोटी के गिरते ही लोमड़ी ने लपक कर रोटी उठाई और वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गई, और मूर्ख कौआ पछताता रह गया। तो बच्चों, moral ऑफ the story ये है कि हमें कभी किसी की झूठी तारीफ पर भरोसा नहीं करना चाहिए, जैसे कि ब्लैकी ने किया था। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, आज की कहानी में नौ दो ग्यारह का क्या मतलब होता है ये भी कमेंट करके मुझे बताना है। Okay, bye bye, take care.